भजन सहीता अध्याय चवालिस हे परमिश्वर हमने अपने कानों से सुना है हमारे बाबदादों ने हमसे वर्नन किया है कि तुने उनके दिनों में और प्राचिनकाल में क्या-क्या काम किये है तुने अपने हाथ से जाकियों को निकाल दिया और इनको बसाया तुने देश-देश के लोगों को दुख दिया और इनको चारो ओर फैला दिया, क्योंकि वे न तो अपने तलवार के बल से इस देश के अधिकारी हुए, और न अपने बाहू बल से, परंग तु तेरे दहने हाथ और तेरी भुजा और तेरे प्रसन्नमुख के कारण जैवंत वे क्योंकि तु उनको चाता था, एक परमेश्वत तु ही हमारा महराजा है, तु याकूब के उध्धार की आज्या दे, तेरे सहारे से हम अपने द्रोहियों को ड़केल कर गिरा देंगे, तेरे नाम के प्रताप से हम अपने विरोधियों को रौन देंगे, क्योंकि मैं अपनी तलवार के बल से बचोंगा, परंतु तू ही ने हम को द्रोहियों से बचाया है, और हमारे बैरियों को निराश और लज़िप किया है, हम पर्मिशुर की बढ़ाई दिन भर करते रहेंगे, और सदेवु तेरे नाम का धन्यवात करते रहेंगे, परंतु तूने अब हम को त्याग दिया और हमारा अनादर किया है और हमारे दलों के साथ आगे नहीं जाता तू हमको शत्रु के सामने से हटा देता है और हमारे बैरी मनमाने लूट मार करते हैं तूने हमें कसाई की भीडों के समान कर दिया है और हमको अन्य जाकियों में तीतर बीतर करता है तू अ जारों ओर के रहने वाले हमसे हसी ठटा करते हैं तो हमको अन्य जातियों के बीच में उपमा ठहराता है और देश-देश के लोग हमारे कारण सिरह लाते हैं दिन भर हमें तिरसकार सहना पड़ता है और कलंक लगाने और निन्दा करने वाले के बोल से और शत्रू और बदला देने वालों के कारण बुरा भला कहने वालों और निन्दा करने वालों के कारण यह सब कुछ हम पर बिता तो भी हम तुछ से नहीं भूले ना तेरी वाचा के विशे विश्वास घात किया है ना हमारे मन भैके ना हमारे पैर तेरी बाट से मूरी तो भी तुने हमें गिद इसका विचार ना करता, क्योंकि बहुत तो मन की गुप्त बातों को जानता है, परंतु हम दिन भर तेरे निमित मार डाले जाते हैं, और उन भेडों के समान समझे जाते हैं, जो बद होने पर हैं, हे प्रवभु, जाग, तू क्यों सोता है, उठ, हमको सदा के लिए त्याग दे, तू क्यों अपना मुह छिपा लेता है, और हमारा दुख और सताया जाना भूल जाता है, हमारा प्रान मिट्टी से लग गया है, हमारा पेट भूमी से सट गया है, हमारी साहता के लिए उठ, खड़ा हो, और अपनी करोणा के निमित्त हमको छुडा ले